नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, कोई भी ग्रहण हर एक व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक व नकारात्मक प्रभाव अवश्य छोड़ता है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस बार लगने जा रहे सूर्य ग्रहण से संबंधित कुछ जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, चंद्र ग्रहण सदैव पूर्णिमा के दिन लगता है, वहीं सूर्य ग्रहण सदैव अमावस्या की तिथि को लगता है। किसी भी माह में पड़ने वाली अमावस्या के दिन ही सूर्य ग्रहण हो सकता है। दोस्तों, अमावस्या को वैसे भी पितरों की शांति, पितरों के तर्पण का दिन माना जाता है। आपकी कुंडली में यदि पितृ दोष है या फिर नहीं भी है तो भी अगर आप पितरों की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो अमावस्या के दिन दान पुण्य या पितरों के लिए तर्पण अवश्य करना चाहिए। साथ ही आप यदि कुछ चावलों का दान अमावस्या के दिन करते हैं तो आपके ऊपर पितरों का आशीर्वाद मिलता है। साधारण तौर पर उपाय करने के लिए आप चावलों को उबालकर उसमें कुछ मीठा मिलाकर यदि कौवों को खिला देते हैं तो इससे आपके पितृ बहुत ही अधिक प्रसन्न हो जाते हैं और आपके पूरे घर पर ही अपना आशीर्वाद बनाकर रखते हैं। वहीं जब अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण होना निश्चित होता है, उस दिन यह संयोग अत्यंत दुर्लभ बन जाता है। इसी प्रकार से इस दिन यदि कुछ खास उपाय भी कर लिए जाए तो जीवन में तरक्की होना निश्चित है। आपके जीवन में जो भी आपकी मनोकामनाएं हैं, यदि आप उन्हें शीघ्र पूर्ण करना चाहते हैं तो अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण होने पर उस काल में कुछ उपाय अवश्य करने चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में ही नहीं बल्कि तंत्र शास्त्र में भी सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण या किसी अन्य प्रकार के होने वाले ग्रहण को भी विशेष मान्यता दी गई है। इस बार जो अमावस्या है, इस पर जो सूर्य ग्रहण लगने वाला है, इस पर आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज बताएंगे जिसे यदि आप खा लेते हैं तो आपको सूर्यदेव के साथ साथ अपने पितरों की कृपा भी प्राप्त होने लगेगी। इस बार सूर्य ग्रहण जो पड़ेगा वह वृषभ राशि में है। वृषभ राशि में सूर्य और चंद्रमा दोनों ही रहेंगे, इसीलिए इस बार के सूर्य ग्रहण का प्रभाव वृश्चिक राशि वाले जातकों के ऊपर विशेष रूप से पड़ेगा। इस विशेष दुर्लभ संयोग पर वृषभ राशि में बुध और चंद्रमा अस्त हो रहे हैं और शनि और केतु मार्गी हैं, इसीलिए यह सूर्य ग्रहण अत्यंत प्रभावशाली होगा। ज्योतिष शास्त्र की माने तो सूर्य ग्रहण शुरू होने से पहले अपने घर में खाने पीने की वस्तुओं में आपको तुलसी दल यानी कि तुलसी के एक पत्ते को अवश्य डाल देना चाहिए। वहीं सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद कुछ दान पुण्य भी अवश्य करना चाहिए। किसी जरूरतमंद को अगर आप कुछ भोजन कराते हैं तो इससे आपको सूर्यदेव की कृपा प्राप्त होती है।
ज्योतिषीय और आध्यात्मिक दृष्टि से माना जाता है कि जब भी कोई ग्रहण होता है तो ग्रहण के निमित्त देवता को अत्यंत कष्ट से गुजरना होता है। जैसे इस बार सूर्य ग्रहण पर सूर्यदेव को अत्यंत कष्ट से गुजरना होगा, तो इसीलिए इस दौरान आपको कुछ मंत्रों का जाप अवश्य करना चाहिए, चाहे वह गायत्री मंत्र हो या महामृत्युंजय मंत्र हो। वहीं अगर आप सूर्यदेव के निमित्त आप कुछ दान पुण्य करते हैं तो इसका भी फल आपको अवश्य प्राप्त होता है। ग्रहण काल समाप्त हो जाने के बाद आपको गुड़ का अवश्य ही दान करना चाहिए। इससे घर में सदैव ही बरकत बनी रहती है। यदि आप कोई मंत्र नहीं भी जानते हैं तो ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। साथ ही सूर्य ग्रहण के दिन सुबह जल्दी उठ करके सूर्य देवता को जल अर्पित अवश्य करें, जिसमें थोड़ा सा मीठा यानी कि शक्कर, चीनी या गुड़ डाल ले और साथ ही सूर्यदेव को जल अर्पित करें। जल अर्पण करते समय भी आप ओम सूर्याय नमः सूर्यदेव के इस बीज मंत्र का जाप अवश्य करें। अगर आप अपनी कोई विशेष मनोकामना को पूर्ण करवाना चाहते हैं तो आप क्या करें? अपनी विशेष मनोकामना को पूर्ण करने के लिए सूर्य ग्रहण के दिन एक विशेष वस्तु भी खाई जाती है। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए? इसके लिए आप एक मुट्ठी चने ले लें, या तो आप काले चने ले सकते हैं या फिर चने की दाल जो आपके घर में मौजूद है उसे ले सकते हैं। आप उसे सूर्य ग्रहण से पहले ही भिगो दें और साथ ही इसमें एक तुलसी का पत्ता भी अवश्य रख दें। और जब सूर्य ग्रहण यानी सूर्य ग्रहण का जो काल है, जो समय है, वह पूर्ण हो जाए, जब सूर्य ग्रहण समाप्त हो जाए तो उसके बाद आप इस दाल को या फिर चने को तुलसी के पत्ते के साथ ही ग्रहण कर लें। इस एक विशेष उपाय से सूर्य ग्रहण के दौरान निकलने वाली नकारात्मक ऊर्जाएं आपके शरीर पर पड़कर जो आपको नुकसान पहुंचाती है, आपके करियर को, आपकी सेहत को, आपके धन लाभ की दृष्टि से जो आपको नुकसान होता है उससे बचता बचाती है। साथ ही आपके जीवन में सूर्यदेव की सकारात्मक ऊर्जाओं से प्रभावशाली व्यक्तित्व उत्पन्न होता है, जिससे आपका समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ती है। नौकरी व्यापार दोनों ही दौड़ पड़ते हैं। इस एकमात्र चीज को खाने से जो कि सूर्यदेव को अत्यंत प्रिय है, आपके जीवन में चारों ओर से तरक्की ही तरक्की होने लगती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहे जय बजरंगबली।